नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जीतू और मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Jitu revolutionary farmer में। तो आज की हमारी विजिट है गांव सुंदरेटी में, जो कि झाड़ली प्लांट के पास झज्जर के डिस्ट्रिक्ट डिस्ट्रिक्ट झज्जर लगता है सर आपका, तो डिस्ट्रिक्ट झज्जर में है। और यहाँ पर ये जो हमारे सामने जो सर देख सकते हैं वो LilaRam यादव सर हैं, जिनकी ये जो Buffalo है उनकी ये इस Murrah नस्ल की इस झोटी ने फर्स्ट लैक्टेशन में तक अट्ठारह केजी, कितना सर कितना बताया? तो एक बार मैं सर से सर के पास लेके चलता हूं हमारे व्यूअर्स को, जो कि इसके Milk yield और इसकी करेक्टरिस्टिक्स के बारे में बताएंगे।
अठारह दो।
सर नमस्कार।
नमस्कार जी।
तो सर मैं आपसे जानना चाहूँगा कि ये जो आपकी Murrah नस्ल की जो झोटी है ये कितनी बार ब्या चुकी है?
पहली बार।
पहली बार, फर्स्ट टाइमर बफली है, खारकी झोटी ये इनकी LilaRam यादव सर की है। तो सर इसने पहले ब्यात में जब इसका पीक Milk yield कितना आया था पीक?
सत्ताईस दिन की गए अठारह किलो दो सौ ग्राम।
तो सर ने बताया है कि सत्ताईस दिन की ये जब Buffalo ब्याई हुई होगी थी तो इसने अट्ठारह केजी दो सौ ग्राम मिल्क सर के फार्म पर रिकॉर्ड किया है, ये देख सकते हैं। तो आ, सर के पास यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉनिक कांटा भी है जहाँ पर मतलब इलेक्ट्रॉनिकली मेजर किया है। तो सर आ, आ, ने आ, पूरी इसकी मिल्क रिकॉर्ड पर एक नज़र बनाए हुए हैं। तो सर ये कितने दिन की अब ब्याई हुई हो चुकी है?
ये होगी जी चार महीने करीब।
तो चार महीने के आसपास ये जो Buffalo है सर की, ये इसने इस काफ को जन्म दिया है। ये इसका काफ है, इस बार मेल काफ है सर, फीमेल काफ है?
कटिया है जी।
तो कटिया है जो फीमेल काफ है इनकी। तो अभी इस Buffalo का तो सर चार महीने की हो चुकी है, अभी इसका कितना करंट Milk yield कितना है सर?
अभी है जी इसके सोलह से ऊंचा है जी।
सोलह से ऊपर है। तो सर स्टार्ट कीजिए सर, एक बार कटिया खोलिए, मिल्क रिकॉर्ड करते हैं सर। ये देख सकते हैं, ये भी इन्होंने एक Hldb का जो semen है उससे वो लगवाया था इस खारकी जोटी में। और ये जो कटिया तैयार हुई है ये भी अच्छे semen की, जो कि सरकारी H L D B Haryana livestock development board का semen का ये फीमेल काफ हम देख सकते हैं।
छोड़ दो, छोड़ दो।
कर लो आपको जैसे जो करना है, कर लो कर लो कर लो कर लो जैसे है।
ज्योति आते तुरंत।
अभी फोटो नहीं लेना डॉक्टर साहब। इस साइड वो नहीं लेना, हाँ लिख दे।
तो एक बार Buffalo को इधर कीजिए, झिझकती है दूसरे आदमी से है?
उड़ान करे ना ना ना, कोई झिझकती नहीं, नजदीक जाओ।
तो एक बार लेवटी कवर करो ना, इधर कर लो,
उड़ान कर दे, उड़ान कर दे, और कर दे, और कर दे।
और थोड़ा और थोड़ा, बस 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 बस।
हाँ
तो ये यहाँ पर इस खारकी जोटी की हम लेवटी देख सकते हैं। जो मिल्क के सेल हैं बिल्कुल साफ सुथरे सेल हैं, थन बिल्कुल सटीक हैं, सीधे सीधे थन हैं, खुले हुए थन हैं। ये देख सकते हैं खुले हुए थन हैं। जो लेवटी के जो सेल हैं ये बिल्कुल एक एक थन के ऊपर बराबर भार लिए हुए हैं। निकाल लो सर, निकाल लो, निकाल लो।
पूरे खड़ी खड़ी काट।
उड़े का दिख
हाँ, तो एक बार खाली बाल्टी दिखा दीजिए बस, एक बार एक बार, हाँ बस बस, अब कीजिए स्टार्ट।
एक वो थोड़ा वो हाँ बस हाँ।
निकाल लो निकाल लो।
चलो चलो चलो।
ले आओ, वहीं ले चलो कांटे पे। तो ये देख सकते हैं मिल्किंग प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है। दूसरी बाल्टी और ले आइए सर, अगर नहीं है तो मेरे वहां से ले आओ। तो एक बाल्टी रख के उसका कांटा काट लो, थोड़ा जल्दी करना,
कट चलाऊं
अच्छा
करके एंटर कर दो बस। और नहीं आपके पास बाल्टी,
नहीं, इसको बाद में काट कटौती कर देना, पहले इसको तोड़ लो फिर
बाल्टी दूसरी कौन की
इसी में कर देते हैं।
बाद में दूध वो डाल के ना
बाल्टियां का अच्छा लेते दिखा तू
इसमें आ जाएगा आठ लीटर इसमें।
आ जाएगा। ये दस लीटर की है, दस से
अच्छा बस बस ठीक है, तो फिर निकाल लो, कोई दिक्कत नहीं है। रख के कांटा काट लो इसका,
इसी इसका कटर निकाल
देख
एंटर कर लो इसका, वजन हटा दो इसका। हाँ ये देखिए, एक सेकंड एक सेकंड होल्ड कीजिए। तो ये देखिए इसका इन्होंने कांटा काट दिया है, तकरीबन जीरो वेट। एक बार दोबारा एंटर कीजिए, हाँ रख के दोबारा करो।
रख दिया रख दिया रख दिया जी।
अब अब एंटर कर लो एक बार,
हाँ
हाँ रख दो, एंटर कर लो, ठीक है। दूध डाल लो अब। ये
देखा
ये देख सकते हैं आठ के जी दो सौ बीस ग्राम। आज क्या तारीख है सर?
आज अठारह
अट्ठारह तारीख की शाम का इस Murrah नस्ल की जोटी ने, खारकी जोटी है जो कि LilaRam यादव सर के Dairy फार्म से, इसने आठ के जी दो सौ बीस ग्राम यहाँ पर शाम के छह बजे मिल्क रिकॉर्ड करवाया है। तो ये देख सकते हैं बहुत ही शानदार चार महीने की ब्याई हुई इस भैंस ने, खारकी जोटी ने आठ के जी दो सौ बीस ग्राम। तो सर ने कहा था कि सोलह के जी से कुछ न कुछ दूध ऊपर ही है। तो आ, हमारी इस वीडियो में आज सर ने बिल्कुल अपने बताए अनुसार बिल्कुल करेक्ट मिल्क रिकॉर्ड करवाया है। तो सर मुबारक हो, कॉन्ग्रेचुलेशंस। एक बार Buffalo के पास आइए सर। तो देख सकते हैं LilaRam यादव सर हैं सुंदरेटी गांव से, और उनकी ये Buffalo ने चार महीने की, एक बार इस इसकी इसकी कटिया के पास आइए सर, इसकी कटिया, हाँ ये ये इसकी कटिया है, ये देख सकते हैं चार महीने की कटिया है। चार महीने की कटिया होने के बाद, चार महीने के ब्यांत होने के बाद ज्योति नाम की ये इसकी कटिया का नामकरण कर दिया गया है।
इसका नाम ज्योति है।
और ये भी Hldb के semen से है, और ये जो Buffalo है ये भी Hldb की semen से ही इन्होंने तैयार की है अपने Dairy फार्म पर। तो ये जो साथ में खड़ी Buffalo है, एक बार इसके पास चलिए सर, ये ये इस खारकी जोटी की मां Buffalo है। इसने भी काफी अच्छा मिल्क रिकॉर्ड दर्ज करवाया था, बीस इक्कीस लीटर के अराउंड इसका भी मिल्क रिकॉर्ड LilaRam सर के Dairy फार्म पर ही है। तो देखिए कितने प्रसन्न यहाँ पर नजर आते हुए सर मिल्क रिकॉर्ड करवाने के बाद। तो सर ये जो आपने इसकी जो जोटी तैयार की थी, इसका semen H L D B का ही लगवाया था सर? तो ये जो मां Buffalo है इसमें एक H L D B bull है R one point zero seven, उसका इन्होंने semen रखवाया था जिससे ये जोटी तैयार हुई। तो सर इसकी एज कितनी है अभी आपकी इस खारकी जोटी की?
कितनी उम्र होगी इसकी? साढ़े तीन साल।
साढ़े तीन साल तकरीबन इसकी एज हो। तो मैं सर से जो इतनी सुंदर जो इनकी खारकी जोटी है इसका नाम जरूर पूछना चाहूंगा। तो सर इसका नाम क्या है सर?
इसका लक्ष्मी,
इसका नाम सर ने लक्ष्मी रखा है। तो हम आशा करते हैं सर को काफी लक्ष्मी कमा के दे ये इनकी Murrah नस्ल की जोटी। और सर ये जो इसकी मां Buffalo है इसका भी कोई नामकरण कर रखा है सर आपने?
महालक्ष्मी।
इसका नाम महालक्ष्मी, महालक्ष्मी लक्ष्मी, और ये इसकी जो बेटी है इसका नाम ज्योति। तो ये तीनों जनरेशन सर के ही फार्म पर यहाँ पर हैं। अभी सर बे, बेचने के मूड में नहीं लग रहे हैं, लेकिन शायद हो सकता है अगले ब्यात पर इसको सेल के लिए वे अवेलेबल करवा दें। तो आ, sir thank you very much इतनी अच्छी Buffalo को आ, वीडियो में कवर करवाने के लिए और हमें इन्वाइट करने के लिए। Thank you sir. तो ये जो LilaRam यादव सर की Buffalo ने इतना अच्छा मिल्क रिकॉर्ड करवाया है, तो हमारे काफ़ी व्यूवर्स ये जानने को उत्सुक रहते हैं कि ये जो इतने अच्छे Dairy फार्म के जो जो मालिक हैं वो इतना अच्छा जो दूध निकालते हैं, वो उनको डाइट में क्या खिलाते हैं, तो मैं सर से डाइट जानना चाहूँगा। हालांकि अभी इन्होंने जो शाम की जो इसकी डाइट थी वो दे दी है, तो सर मैं जानना चाहूँगा आप क्या खिलाते हैं अपनी बफलोज को?
चार किलो गेहूं का दलिया।
पर डे का बता रहे हो सर आप?
हाँ जी, एक दिन का
तो चार दो किलो सुबह और दो किलो शाम को गेहूं का दलिया पिसवा के और उसको पका के देते हैं सर?
शाम को। हाँ जी, पका के।
पका के देते हैं। और सर
और तीन किलो बनाड़ा
तीन किलो सर बिनोले भी डालते हैं सर, वो भिगो के या पका के?
दोनों दोनों टाइम पका के।
पका के, वो उसी के साथ दलिए के साथ ही पका देते हैं। और सर
और ये खड़
और खल कितने केजी सर?
ये होगी दो किलो
दो किलो, तकरीबन एक किलो सुबह और एक किलो शाम को।
शाम को। और एक किलो चने का चूरा।
और चूरी भी सर ने बताई कि जो चने का जो छिलका होता है उसको भिगो के सर
नहीं, चाट में ही राम के।
चाट में ही पका, तो ये सारी चीजें सर पका देते हैं सिवाय खल के। खल को
खड़ को भी बाद में डाल देते हैं इसको।
अच्छा बाद में ही पकते पकते में ही डाल देते हैं।
हाँ हाँ,
तो तकरीबन सारी चीजें पका के ये इस Murrah नस्ल की झोटी और इसकी माँ को डालते हैं। तो तकरीबन चार के जी सर ने दलिया बताया है और तीन के जी सर ने आ, आ, काकड़े की खल, मतलब जिसको बरेगा भी बोलते हैं आ, पंजाब साइड में, और यहाँ पर बिनोला भी कहा जाता है।
बनाओ
और इसके अलावा सर आपने बताया कि चूरी कितना डालते हैं सर? एक के जी, आधा के जी सुबह, आधा के जी, और दो के जी खड़, एक के जी सुबह और एक के जी शाम को।
एक के जी। हाँ जी,
तो ये डाइट बताया। इसके अलावा हरा चारा और सूरा सूखा चारा वो सर अलग से खिलाते हैं जितनी Buffalo खाना चाहे।
हाँ जी, खाना चाहिए।
तो धन्यवाद सर ये डाइट चार्ट शेयर करने के लिए। Thank you.